नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में, जहां पर आपको मिलते हैं छोटे-छोटे वीडियोस में बड़े-बड़े मल्टी बैगर्स। आज एक ऐसी कंपनी की हम दोस्तों बात करने जा रहे हैं जिसको मैंने पहले भी कवर किया है, उसका मैं वीडियो काफ़ी लंबे अरसे से बना रहा हूं और आज वो कंपनी के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा बुलिश न्यूज़ आई है। क्या है वो न्यूज़ और क्या रहेगा उसका फ्यूचर, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। फटाफट से जाते हैं उस स्टॉक पर और देखते हैं उसके फंडामेंटल्स। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी से ये कहना चाहता हूँ कि ये डिस्क्लेमर ज़रा ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि ये एक एजुकेशनल पर्पस के लिए ही हम वीडियोस बनाते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको अच्छे से अच्छी एजुकेशनल एडवाइस दे, एजुकेशन नॉलेज दे Stockmarket के रिगार्डिंग। तो हमारे वीडियो के किसी भी एडवाइस को मानने से पहले कृपया अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा। तो चलिए बिना देर करते हुए जाते हैं हम उस स्टॉक के फंडामेंटल्स पर। देख सकते हैं स्क्रीन पर जिस स्टॉक की मैं आपको आज बात करने जा रहा हूं उसका नाम है HFCL लिमिटेड। वीडियो को स्किप करने से पहले कृपया मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। आज इस वीडियो में सिर्फ यही डिस्कस नहीं होने वाला है कि hfcl के रिगार्डिंग क्या पॉजिटिव न्यूज़ आई है, बल्कि ये भी डिस्कस होने वाला है कि क्या ये स्टॉक आपको इस वक्त बाई करना चाहिए या नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए कितना अच्छा रहेगा ये स्टॉक और अभी क्या सही समय है इस प्राइस पर, जो प्राइस अभी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इस प्राइस पर बाई करने का। क्या ये स्टॉक काफ़ी महंगा है या फिर इससे भी सस्ते में हमें ये स्टॉक अवेलेबल हो सकता है, कैसे हो सकता है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले हमें जानना पड़ेगा इस स्टॉक के फंडामेंटल्स। तो फंडामेंटल्स की दोस्तों यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर फंडामेंटली ये स्टॉक अगर मार्केट कैप देखा जाए तो यहाँ पर स्टॉक का मार्केट कैप है ग्यारह हज़ार आठ सौ एटी सेवन करोड़, यानी कि करीब करीब बारह सौ करोड़ की कंपनी है ये। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा दिया है, आर ओ ई यानी कि return on return on equity होता है, जो कि काफ़ी अच्छा मिला है रिटेल इन्वेस्टर्स को और उनके बड़े इन्वेस्टर्स को भी। <clears throat> अब पी रेशियो की बात करें तो दोस्तों इसका पी रेशियो 50 है, जबकि इसके इंडस्ट्री का पी रेशियो 18 है। तो पी रेशियो के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड स्टॉक है, ठीक है। लेकिन सिर्फ पी रेशियो से हम डिटरमाइन नहीं कर सकते कि क्या स्टॉक आगे सस्ता है या, या फिर आगे ग्रो करेगा या नहीं करेगा, या फिर अभी क्या ये स्टॉक सस्ता है, या फिर हो सकता है कभी-कभी फ्यूचर की प्रोबेबिलिटी देखने के बावजूद मार्केट उसको पी रेशियो हाई बता रहा हो, तो दोनों केस हो सकता है। सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के एंड में, लेकिन एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, सब कुछ फंडामेंटली कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। अर्निंग पर शेयर है ट्वेंटी टू पॉइंट सिक्सटी, ठीक, और डिविडेंड भी प्रोवाइड किया है कंपनी ने हाल ही में। और अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रेवेन्यू, रेवेन्यू कंपनी का काफ़ी हद तक स्टैगनेंट है। यहाँ पर एक टाइम था 2017 में 2000 करोड़ का रेवेन्यू, फिर थोड़ा बढ़ाई, फिर बढ़ा रेवेन्यू, फिर उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पर 2019 तक अच्छा चलता है, फिर 2020 में वापस नीचे आ जाता है और 2020 के बाद वापस से इसके अंदर ग्रोथ है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो एक एवरेज रेवेन्यू पर अभी ये स्टैगनेंट चल रहा है, कंसोलिडेशन मोड में है इसका रेवेन्यू का चार्ट।
अब अगर प्रॉफिट की बात की जाए दोस्तों तो प्रॉफिट से हमें ये पता चलेगा कि प्रॉफिट लगातार कंपनी का बढ़ता जा रहा है। देखिए दोस्तों, <clears throat> भले ही यहाँ पर छोटे अरसे में बढ़ रहा है, छोटे गैप में बढ़ रहा है, लेकिन बढ़ रहा है। कंपनी की स्थिति जो है वो पहले से ज़्यादा इम्प्रूव हो रही है, <clears throat> तो एक अच्छी साइन है ये किसी भी कंपनी के लिए। अब बात करते हैं इस कंपनी के नेटवर्थ की। तो नेटवर्थ भी दोस्तों देखिए एक टाइम के बाद एक बहुत ही बढ़िया 45 डिग्री पे नेटवर्थ बढ़ रही है कंपनी की, जो कि एक बहुत ही अच्छी साइन होती है किसी भी कंपनी की रिकवरी के लिए। हम सब पता, हम सब जानते हैं कि एक टाइम पर hfcl बहुत ही बढ़िया कंपनी हुआ करती थी और उसके बाद बुरा वक्त आता है और कंपनी का स्टॉक गिर जाता है। लेकिन अभी धीरे-धीरे <clears throat> इस बुलिश न्यूज़ के बाद कंपनी वापस से ट्रैक पर आने लग गई है और आगे हम ये भी जानेंगे कि क्या इस कंपनी पर हमें और भी सस्ता दाम मिल सकता है। तो उससे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखा जाए लेटेस्ट सितंबर क्वार्टर के हिसाब से दोस्तों, तो यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स के पास ज़्यादातर मेजोरिटी स्टेक है, बाकी प्रमोटर्स का भी स्टेक 41% है और फॉरेन Invest, Investors का भी यहाँ पर होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड की अगर बात की जाए तो छोटे मोटे म्यूचुअल फंड्स भी इसमें इन्वेस्टेड है। Quant small cap fund direct plan, quant tax plan direct growth, ठीक। और इनके जो कॉम्पिटिटर्स है वो भी काफ़ी बढ़िया है, यानी कि इंडस टावर्स हो गया, टाटा कम्युनिकेशन हो गया, टाटा टेली सर्विसेज हो गया, ये सारे काफ़ी हद तक अच्छे स्टॉक यहाँ पर जानने में आ रहे हैं जो कि इसके साथ अच्छी खासी टक्कर दे सकते हैं, ठीक। अब बात करेंगे इसकी न्यूज़ के बारे में, तो क्या है वो न्यूज़, उससे पहले हम जाएंगे चार्ट पर, वहीं पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या है वो न्यूज़ और किस तरीके से हमें इस स्टॉक में बाइंग करनी है, ठीक। दोस्तों अब hfcl की कंपनी का चार्ट सेक्शन में आई होप आप सभी को चार्ट अच्छे से नज़र आ रहा होगा। तो hfcl कंपनी जैसे कि आप सब जानते हैं टेलीकॉम टावर बनाती है, टेलीकॉम सर्विसेज के लिए काम करती है, जैसे कि जियो हो गया, एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, ये तीनों के तीनों जिनका मैंने आपके लिए नाम लिया, ये तीनों के तीनों इनके क्लाइंट्स हैं। दोस्तों आप इनकी जब वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको ज़रूर मिलेगा। ये ज़रा होमवर्क आप लिख लीजिए, सब कुछ मैं ही बताऊं, इससे ज़्यादा अगर आप भी अपनी रिसर्च करेंगे तो आपको भी कुछ नई चीज़ें जानने को मिलेगी। तो चलिए एक काम करते हैं, आपको मैं एक होमवर्क देता हूँ कि आपको इसकी वेबसाइट पर जाके मुझे बताना है कि कौन-कौन से इनके क्लाइंट्स हैं और क्लाइंट्स का नाम आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं। मुझे भी आपके साथ इंटरेक्ट करने में बहुत पसंद आएगा, मज़ा आएगा। तो आप ज़रा वेबसाइट पर जा कर के मुझे बताइएगा कौन-कौन इनके क्लाइंट्स हैं। मैंने तीन क्लाइंट तो आपको बता, बता दिए, जो कि है एयरटेल, वोडाफोन और जियो, ठीक है। ये तीन क्लाइंट्स तो इनके हैं ही, इसके अलावा भी कई सारे क्लाइंट्स हैं जिसके आप नाम जानते होंगे लेकिन आपको नहीं पता होगा कि ये लोग hfcl के क्लाइंट्स हैं, ठीक है। तो मुझे ज़रा बताइएगा कमेंट सेक्शन में कौन है इनके क्लाइंट्स। अब दूसरी बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर क्या है वो न्यूज़। तो न्यूज़ तो इतनी बुलिश है दोस्तों कि क्या बताऊँ। यहाँ पर जियो, जैसा कि हम सब जानते हैं, जियो, जियो यानी कि रिलायंस की कंपनी, टेलीकॉम कंपनी, जिसने बहुत ही ज़्यादा तगड़े कंपटीशन दिया है बाकी सारे सर्विसेज को।
वो उसने hfcl के अंदर फाइव परसेंट का स्टेक बढ़ा दिया है। आपने न्यूज़ भी पढ़ी होगी, कई सारी फेमस यूट्यूबर्स ने भी इसके ऊपर वीडियो बनाया है। फाइव परसेंट बढ़ा दिया है स्टॉक का अंदर इनका प्रमोटर का स्टेक। रिलायंस ने फाइव परसेंट इंक्रीज़ किया है अपना स्टेक hfcl के अंदर। अब सबके दिमाग में यही होगा कि क्या ये स्टॉक अब भागेगा। अब तो यूट्यूबर्स ने भी आपको बताया होगा कि ये स्टॉक बाय कर लो, अब ये आगे भागने ही वाला है। बिल्कुल हो सकता है ये स्टॉक भागेगा ही भागेगा, ये इसमें कोई शक की बात नहीं है दोस्तों। लेकिन <clears throat> शॉर्ट टर्म में अगर आप अच्छी दाम पर बाई करना चाहते हो दोस्तों, तो अभी मेरे हिसाब से आपको थोड़ा सा एस आई पी के फॉर्म में ही Invest करना रहेगा। क्यों? क्योंकि ये स्टॉक अगर आपको वापस से एटी रुपीज़ के पास अवेलेबल होता है या फिर एटी से नीचे सेवेंटी फाइव भी जाने की <clears throat> संभावना अगर बनती है, <clears throat> थोड़े देर कंसोलिडेट करता है, तो आपके लिए एक अच्छी प्राइस मूवमेंट मिल सकती है, एक एवरेज आउट मिल सकती है प्राइस आपको बाई करने के लिए। तो क्या ये लेवल पर बाई करना ज़रूरी है? बिल्कुल ये लेवल पर भी आपको बाई करना ज़रूरी है। आप थोड़ा सा अमाउंट ज़रूर hfcl में Invest कर दीजिए, अभी थोड़ा सा अमाउंट बचा करके रखिए। अगर स्टॉक नीचे आता है तो आपको एक अच्छी खासी रेंज मिलेगी। देखिए यहाँ पर <clears throat> करीब करीब सेवेंटी से ऊपर और एटी के नीचे, यानी कि सेवेंटी और एटी के बीच का जो एरिया है प्राइस का, वहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट बन रहा है, जहाँ पर स्टॉक के आने की एक बार संभावना ऐसी बन रही है। तो आपको ज़रूर इसमें ध्यान से नज़र रखनी है और बाइंग करनी है, ठीक। तो इसी प्रकार से आपको एक अच्छा खासा प्राइस मूवमेंट मिल सकता है। बाकी इस लेवल पर भी अगर आप बाइंग करना चाहे तो बिल्कुल कर सकते हैं। थोड़ा सा अमाउंट लेकिन बाई कीजिएगा, सारा का पैसा, सारा का सारा पैसा एक ही स्टॉक में नहीं लगाना है, सारा का सारा पैसा अभी नहीं लगाना है, ठीक। बाकी मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोस में। हमारे चैनल को लाइक करना और वीडियोस को लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोस में, तब तक के लिए देखते रहिए Happyinvestors. Bye bye.